हेलो मेरे प्यारों, क्या हाल है? उम्मीद है आप सब बढ़िया होंगे। तो चलिए पूरे जोश और खरोश के साथ शुरू करते हैं आज की क्लास। तो आइए आज हम बात करने वाले हैं अपने अगले लेसन के बारे में। कौन सा लेसन है भाई आज? आज हम बात करेंगे अपने लेसन 12 के बारे में, ठीक है। तो चलिए, अच्छा आप लोग को जरा मैं बता दूं कि भाई लेसन 12 क्या है। तो लेसन 12 है भाई इंटरजेक्शन। चलिए आगे बढ़ते हैं। देखिए एक लाइन लिखी गई है, कह रहा है थ्योरी में, कह रहा है in theory there is no difference between theory and practice but in practice there is. मतलब कहने के लिए थ्योरी और प्रैक्टिस में कोई अंतर नहीं है, लेकिन वास्तविकता में ऐसा नहीं है। आप लोग मुझसे बेहतर समझते हैं इस बात को, ठीक है। चलिए तो इसी के साथ आज की करते हैं क्लास शुरू। उम्मीद करता हूं आज आपको मजा आएगा। बात करते हैं इंटरजेक्शन। ये टॉपिक बहुत छोटा है, ज़्यादा बड़ा हमें है नहीं, ठीक है। और इसमें जितने भी सेंटेंस यूज हुए हैं आप पीछे पढ़ चुके हैं, ठीक है। तो सिर्फ इसमें देखना है इंटरजेक्शन होता क्या है और कुछ जो पीछे सेंटेंस पढ़ लिए उन्हीं को रिपीटिशन देनी है हमें, ठीक है। अच्छा, इंटरजेक्शन का मतलब क्या होता है भाई? इंटरजेक्शन का हिंदी में बोलते हैं विस्मयादिबोधक। क्या बोलते हैं? विस्मयादिबोधक। अगर बात करें, अभी तक हम लेसन 11 तक पीछे पढ़ चुके हैं। जिन लोगों ने जाके नहीं देखा है जाइए जाकर देख लीजिए। English Speaking COURSE के नाम से इसकी प्लेलिस्ट बनी हुई है, डिस्क्रिप्शन में लिंक है, आई बटन पे लिंक है और आप सर्च भी कर सकते हैं। सर्च वर्च मत कीजिए, डिस्क्रिप्शन में लिंक है, जाइए जाकर देख लीजिए। अब तक 20-21 Classes हो चुकी हैं English Speaking COURSE के अंदर, ठीक है। और ढेर सारी Classes हो रखी हैं किसके अंदर? डेली स्पोकन वर्ड्स के अंदर और वोकेबुलरी के अंदर। जाइए जाकर देख लीजिए, ठीक है। तो चलिए शुरू करते हैं लेसन 12 को। तो मैं बता दूं आपको, बताया मैंने आपको इंटरजेक्शन है, ठीक है। मतलब क्या होता है? विस्मयादि बोधक। चलिए मैं आपको समझाने का प्रयास करता हूं कि इंटरजेक्शन क्या होता है। आइए, करा है इंटरजेक्शन क्या है भाई? वर्ड्स हैं। क्या है इंटरजेक्शन? वर्ड्स हैं। और किस तरह के वर्ड्स हैं? तो यहां पर देखो क्लियर लिखा गया है कि भाई इंटरजेक्शन का प्रयोग किस लिए किया जाता है? इंटरजेक्शन का प्रयोग अपनी भावनाओं को व्यक्त करने के लिए आता है।
भावना मतलब क्या होती है? फीलिंग और इमोशन को क्या कहते हैं? भावनाएं कहते हैं। मतलब इंटरजेक्शन मन में उठ रही अचानक से किसी भी भावना, ठीक है, या आपके मन में कोई भी फीलिंग उठ रही है उसको ये दिखाएगा, ठीक है, चाहे वो दुख का हो चाहे वो खुशी का हो, ठीक है। जैसे मान लो दरवाजे पर हाथ रख के खड़े हो, दोस्त आया दरवाजा बंद करता है तो कहते हो उह चोट लग गई, तो ये क्या है? ये अचानक से क्या है? दुख की भावना है, ठीक है। कोई दोस्त आपको खुशखबरी दे कि भाई मेरे घर में तो आज शाही पनीर बन रही है, आजा खिलवाता हूँ तेरे को भी, तो क्या है? अचानक आते ना खुशी, आज तो शाही पनीर खाएंगे। इसी तरह चाहे कोई दुख हो, जैसे कोई मर गया, आपको सुनने में आया कि अच्छा उनकी डेथ हो गई, बहुत अच्छे आदमी थे, तो कहता था ओह अरे यार मर गए वो, तो क्या है? दुख की भावना है, ठीक है। तो किसी भी तरह की भावना, चाहे वो क्या हो, चाहे वो खुशी हो, दुख हो, या हैरान होना हो, या शाबाशी देना हो, मतलब मन में उठ रही किसी भी अचानक भावना या फीलिंग या इमोशन को दिखाने के लिए इंटरजेक्शन का प्रयोग किया जाता है, ठीक है, क्लियर। और इंटरजेक्शन के लास्ट में एक्सक्लेमेशन मार्क, ठीक है, क्या एक्सक्लेमेशन मार्क, कुछ लोग एक्सक्लेमेटरी मार्क भी बोलते हैं, ठीक है, सही जो है वो एक्सक्लेमेशन मार्क है, दोनों बोल सकते हैं, काम चल रहा है, कोई दिक्कत वाली बात नहीं है। ये होता है एक्सक्लेमेशन मार्क, ये उल्टा आई की तरह दिखता है। पीछे मैंने बताया था आप लोगों को कि एक्सक्लेमेटरी सेंटेंस के अंदर भी यूज किया जाता है इस मार्क को, और इंटरजेक्शन के अंदर भी यूज किया जाएगा यहाँ पर, ठीक है। चलिए, तो सर क्या डेफिनेशन रही, अगर एक लाइन में हमसे पूछेगा तो क्या बताएंगे? देखिए आप समझ तो गए कि भाई इंटरजेक्शन मन में उठ रही अचानक से किसी भावना को दिखाता है, चाहे वो खुशी का हो, दुख का हो या सरप्राइज का हो, ठीक है, इस तरह की जो भावना है इनको दिखाता है। चलिए जरा डेफिनेशन आपको बता दें और समझा दें ताकि आप लोग आगे से याद रखें इसको। देखिए क्या कह रहा है भाई, interjection are use to express मतलब दिखाने के लिए, सडन मतलब अचानक से, क्या फीलिंग और इमोशन। तो interjection are use to express sudden feeling और इमोशन that originate, originate मतलब उत्पन्न होना, ड्यू टू सडन जॉय मतलब सडन अचानक से किसी खुशी के कारण हुआ हो, दुख के कारण हुआ हो, सरप्राइज या किसी अप्रूवल के कारण हुआ हो। मतलब चाहे वो दुख हो, खुशी हो, या किसी ने आपको कोई इंफॉर्मेशन दी हो, किसी भी तरह की भावना हो, चाहे वो खुशी की हो, दुख की हो, हैरानी की हो, ठीक है, जॉय, ग्रीफ या सरप्राइज बोल सकते हैं इसको आप। तो इस तरह के वर्ड और फ्रेज जो यूज हैं, ठीक है, उनको क्या बोलते हैं हम? इंटरजेक्शन, ठीक है, क्लियर। ऐसे वर्ड जो मन में उठ रही अचानक किसी भावना को रिप्रेजेंट करेंगे यानी दिखाएंगे, उसे हम क्या बोलेंगे?
इंटरजेक्शन बोलेंगे। ये क्या हो सकते हैं? ये वर्ड भी हो सकते हैं, ठीक है, और ग्रुप ऑफ वर्ड जिसे हम फ्रेज बोलते हैं, यहाँ पर एक से अधिक वर्ड, ठीक है, वो भी हो सकता है। क्लियर? कोई दिक्कत? और लास्ट में इसके एक्सक्लेमेशन मार्क लगता है। चलिए इसको एग्जाम्पल से समझने का प्रयास करते हैं। देखिए जैसे यह है जॉय। जॉय का मतलब क्या होता है भाई? खुशी। जॉय का मतलब क्या होता है? खुशी व्यक्त करना। अब देखो यहां पर आपको देखने को मिलेगा कि जैसे एक वर्ड है हुर्रे, बोलते हैं ना हम खुश होते हैं, हुर्रे, ग्रेट, वो, थैंक्स, ये सब क्या है? हम खुशी में प्रयोग करते हैं। देखो सबके लास्ट में क्या है? एक्सक्लेमेशन मार्क लगा है, तो ये क्या है? इंटरजेक्शन है। जैसे ग्रीफ मतलब दुख, दुख में बोलते हैं ना alas, oh my god, so sorry, what a tragedy, how tragic, oh no, how sad, ये सारे वर्ड हम दुख में प्रयोग करते हैं। भाई ये सारे वर्ड हम पीछे भी डिस्कस कर चुके हैं और उनके सेंटेंस भी थोड़े डिस्कस किए थे, यहाँ बस आप फिर से इसको वापस डिस्कस कर रहे हैं, ठीक है। चलिए इसके अंदर हम जितने सेंटेंस देखने वाले हैं ना, हम लेसन थ्री और फोर में देख चुके हैं, तो वहां भी अगर जिन लोगों ने वीडियो देखी है उनको पता होगा, ठीक। चलिए आगे बात करें, देखिए सरप्राइज की बात करें तो चौंकते हुए किन वर्ड का प्रयोग करते हैं? व्हाट, हाँ, oh my god, my goodness, amazing, fantastic, वो, इज इट, ये सारे क्या हैं? हम सरप्राइज जब होता है चौंकते हुए भावनाओं को व्यक्त करने के लिए इनका प्रयोग करते हैं। ये सारे क्या हैं? इंटरजेक्शन है। क्लियर? और कंसर्न मतलब अपनी सहमति व्यक्त करने के लिए, जैसे बोलते हैं ना bravo, please, certainly, true, well done, sure, ये सब अपने कंसर्न देने के लिए प्रयोग करते हैं। जैसे कोई बोलता है ना can you do it for me, तो हम बोलते हैं ना श्योर मैं कर दूंगा, या sure I can do it. अब मिस्टेक के लिए प्रयोग करते हैं, ये भी क्या है? भावना ऑन मिस्टेक, अपनी गलती को व्यक्त करने के लिए, ओह, उप्स, ओ माय गॉड, या माय गॉड या नो, ठीक है। इस तरह से हम प्रयोग करते हैं अपनी गलती को जानने, बोलते हैं ना, जैसे मान लो कोई बड़ा चीज हमसे टूट गया, बोलते ना ओ माय गॉड अब तो गए हम, ठीक है। या बोलते ना हे भगवान, या औरतें बोलती है ना सीरियल में नहीं, हाँ वही वाला, ठीक है। चलिए इस तरह के वर्ड्स को क्या इंटरजेक्शन में प्रयोग किया जाता है। लास्ट में इनके एक्सक्लेमेशन मार्क, ठीक है, कुछ लोग एक्सक्लेमेटरी बोलते हैं, चलेगा, कोई दिक्कत वाली बात नहीं है। चलिए ये जितने भी सेंटेंस आप देख रहे हैं इन सबको हम पीछे पढ़ चुके हैं, आइए एक बार आपको रिवाइज करवा दें। कह रहा है देखो भगवान आपको आशीर्वाद दे, क्या बोलेंगे? गॉड ब्लेस यू, ठीक है। ये भैया जिनको थोड़ी कमजोर हैं, जो नए लोग हैं, जो नहीं पढ़ पा रहे हैं, वो यहाँ से पढ़ सकते हैं हिंदी में, ठीक है। जो बिल्कुल ही कमजोर हैं उनके लिए यहाँ पे लिखा हुआ है गॉड ब्लेस यू, आप पढ़ सकते हो, कोई दिक्कत वाली बात नहीं है। बाकी आप लोग को तो पढ़ना आता ही है, ठीक है। चलिए वाह गजब, बहुत बढ़िया, तो क्या बोलते हैं? वो या वंडरफुल बोलते हैं इसको, ठीक है। बाय गॉड ग्रेस, तो बोलते हैं ना भगवान की दया से या प्रभु की कृपा से, तो कैसे क्या बोलते हैं? बाय गॉड ग्रेस, ठीक है। बोलते हैं ना कितने दुख की बात है, ऐसे बोलते हैं हाउ सैड या हाउ ट्रेजिक, ठीक है। या बोलते हैं ना उसकी इतनी हिम्मत, तो क्या बोलेंगे? हाउ डेयर ही। याद रखना सबके अंत में एक्सक्लेमेशन मार्क यानी उल्टा आई जो है ना वो लगेगा। क्लियर? चलिए, कहना ओह प्यारे, है ना, चलिए ओ हनी या ओ डियर, जब दिल से आपके प्यार उमड़ रहा हो, ठीक है। बाकी आप देख लो कब आपके दिल से प्यार उमड़ता है, ठीक। चलिए, बहुत बड़ी गलती, टेरेबल मिस्टेक, क्या बोलेंगे? टेरेबल मिस्टेक। देखो इन सबको ना आपको याद भी रखना है, तभी आप आ, स्पोकन को अच्छे से कर पाओगे। क्लियर? ये सारे क्या हैं, यूज होने वाली चीजें हैं। तो मैंने पहले बताया था कि वोकैबुलरी के अंदर सब चीजें हैं, आपको याद रखनी चाहिए। और यहाँ पे मैं आपको फिर से एक बार रिमाइंडर दे रहा हूँ कि जरा इसे याद रखिए, ताकि आपको जब हम बोलना शुरू करेंगे तो उसमें बहुत हेल्प करेगा हमारे लिए, ठीक है। चलिए आगे बात बात करेंगे। कह रहा विश्वास नहीं हो रहा या बहुत ही जबरदस्त, तो क्या बोलेंगे? इनक्रेडिबल या अमेजिंग या ऑसम, ठीक। ये सारे हम प्रयोग कर सकते हैं। अगला है बकवास, तो क्या बोलते हैं? एब्जॉर्ड, नॉनसेंस या ऑफल, ठीक है। अगला क्या है? भगवान का शुक्र है, तो क्या बोलते हैं? थैंक गॉड। कह रहा है ये हुई ना बात, जब जीत की खुशी में बोलते हैं तो कह रहे हैं हुर्रे या दैट्स इट. अगला है नजर ना लगे, तो क्या बोलेंगे? टच वुड या फिंगर क्रॉस्ड, ठीक है। अगला है जरूर, क्यों नहीं, पक्का, इसे क्या बोलेंगे? श्योर, वाई नॉट या ऑफ कोर्स, ठीक है। इन तीनों का प्रयोग हम कर सकते हैं, ठीक। चलिए अगला क्या है भाई? शाबाश बोलते हैं ना, तो बोलते हैं वेल डन। क्या खबर है, खुशी से कहना, व्हाट अ न्यूज, और सच में चौंकते हुए रियली इज इट. अगला है बहुत बहुत धन्यवाद, तो क्या बोलेंगे? थैंक्स अ लॉट. बधाई हो, तो क्या बोलेंगे? कॉन्ग्रेचुलेशंस, ठीक है। क्या आइडिया है, तो क्या बोलेंगे? व्हाट एन आइडिया. पता है आपको वोडाफोन की ना पहले एक ऐड आती थी, what an idea sir जी, लगता है उन्होंने यहीं से चुराया है, ठीक है, व्हाट एन आइडिया. ओके, तो भाई बस इतना ही था, ये ज़्यादा बड़ा था नहीं इंटरजेक्शन। इसमें ज़्यादातर बस हमें समझना था कि इंटरजेक्शन क्या होता है। एक बार रिपीट कर दूं, इंटरजेक्शन ऐसे वर्ड हैं जो मन में अचानक यानी सडन जो फीलिंग्स या इमोशंस आते हैं ना, उनको दिखाने के लिए किया जाता है, चाहे वो दुख के हों, खुशी के हों, कंसर्न के हों या क्या हो, हैरानी के हों, ठीक है। तो इन सब को जो वर्ड दिखाएगा, मतलब इस तरह की जो मन में उठ रही भावना को दिखाएगा, उसे हम इंटरजेक्शन बोलेंगे, ठीक है। उम्मीद करता हूं आपको आज की वीडियो में कुछ आपने नया सीखा होगा, और भैया सीख लिया है तो वीडियो को लाइक कर दें, और कोई दिक्कत दिक्कत है तो कमेंट कर दें। अगर आपका क्वेश्चन जेन्युइन रहा तो कल की क्लास में पहले से बताएंगे और फिर हम आगे बढ़ेंगे, ठीक है। और वीडियो को लाइक तो कर ही दें और भाई शेयर ज़रूर कर दें।
चैनल को Subscribe कर रखा है तो कुछ मत कीजिए, नहीं कर रखा है तो कर लीजिए। मिलते हैं कल नई क्लास के साथ।